फॉलो कीजिए हमारे फेसबुक पेज को और सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल को टेक्निकल सब्जेक्ट और टेक न्यूज़ के वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
तो एक एग्जाम्पल हम और देखते हैं Syntax Tree का कि Syntax Tree फॉर्म में कैसे हम कन्वर्ट करेंगे। सपोज कीजिए आपका अर्थमेटिक एक्सप्रेशन है वो इस फॉर्म में दिया है a plus b multiply by c minus d। इसी को अगर Syntax Tree फॉर्म में लिखना है तो कैसे लिखेंगे आप? ध्यान दीजिए यहाँ पे सबसे पहले क्या सॉल्व होगा, सबसे पहले सॉल्व होगा आपका a plus b, इसके बाद सेकेंड जो ओपनिंग पैरेंथेसिस है इसको सॉल्व करेंगे हम और लास्ट में माइनस डी करेंगे। तो यहाँ से समझ में आएगा सबसे पहले आपका प्लस हो रहा है, एडिशन हो रहा है, तो पहले हम लीफ नोड पे ले लेते हैं ए बी और इसके साथ क्या ले लेंगे, प्लस को एज ए इंटरनल नोड लेके एडिशन कर देंगे। अब देखिए इसके साथ क्या मल्टीप्लाई हो रहा है, सी को सेकेंड टाइम हम मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, सी का, तो यहाँ पे हम सी ले लिए, इसके साथ मल्टीप्लाई बाय सी। अब इस टोटल में से माइनस हम क्या कर रहे हैं, डी, मतलब टोटल में से माइनस ऑपरेटर हो जाएगा एज इंटरनल नोड और यहाँ आ जाएगा डी, तो यही आपका क्या हो जाएगा, Syntax Tree. अब इसी का अगर हम बोलें कि प्रीफिक्स और पोस्टफिक्स निकालिए तो इसका भी इजीली क्या निकल सकता है, प्रीफिक्स और पोस्टफिक्स इजीली निकल सकता है। कैसे निकल जाएगा, अगर प्रीफिक्स देखें तो प्रीफिक्स क्या कहता है, रूट लेफ्ट राइट मोड में ट्रेवर्स करना है आपको, तो रूट से हम स्टार्ट करेंगे और लेफ्ट में तब तक जाते रहेंगे जब तक कि एंड न कर जाए। इसके बाद रूट लेफ्ट के आएंगे, इसके बाद राइट को लेंगे, तो क्या हो जाएगा, रूट में क्या है आपका माइनस, इसके बाद मल्टीप्लाई, क्योंकि लेफ्ट साइड ट्रेवर्स करेंगे मल्टीप्लाई, फिर आपका क्या आ रहा प्लस, इसके बाद ए सिंबल आया, ए को मैंने रीड कर लिया। अब इसके बाद राइट, क्योंकि रूट तो हो चुका, रूट लेफ्ट राइट है, लेफ्ट राइट क्या हो जाएगा आपका बी, और फिर जब यहाँ पे आएंगे तो लेफ्ट भी हो चुका है रूट भी हो चुका है, बचा क्या आपका सी बचा, तो यहाँ पे आ जाएगा सी। और फिर से यहाँ आए तो क्या हो जाएगा, रूट और लेफ्ट दोनों हो चुका है, बचा क्या डी, तो यहाँ आ जाएगा डी। ये आपका प्रीफिक्स हो जाएगा। अगर इसी को पोस्टफिक्स में देखें तो पोस्टफिक्स क्या कहता है, लेफ्ट राइट रूट, तो हम सीधा लेफ्ट तक आएंगे, लेफ्ट में क्या है आपका ए, लेफ्ट तक ए, इसके बाद राइट में क्या है बी, तो लेफ्ट राइट रूट क्या है इसका प्लस। अब ये आपका एज ए लेफ्ट लेंगे जब इसको तो ये आ जाएगा राइट और ये रूट, तो यहाँ पर हम लेंगे सी मल्टीप्लाई अगेन। अब नेक्स्ट सब ट्री देखें, देखिए क्या हो जाएगा, इस रूट का ये सब ट्री है एज ए लेफ्ट, राइट है डी, तो यहाँ तक तो हो गया, ये राइट का डी क्या है डी ले लेंगे और इसके बाद क्या है माइनस है, तो इसको हम माइनस कर लेंगे। इस तरीके से एक आपका ये भी जो पोस्टफिक्स है, ये भी पोस्टफिक्स फॉर्म को हम एज ए ले सकते हैं intermediate code, या इस Syntax Tree को भी हम ले सकते हैं एज ए intermediate code. आगे हम बात करते हैं 3 एड्रेस कोड का, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इससे जनरली आपके क्वेश्चन बनते हैं। मैक्सिमम कंपाइलर में हम 3 एड्रेस कोड का ही यूज देखते हैं, जहां पे इसका इंप्लीमेंटेशन क्वाड्रुपल और ट्रिपल के फॉर्मेट में होता है, तो इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करते हैं।